जय हिंद, नमस्कार मेरे शेर शेरनियों, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel commando academy पर। दोस्तों आज का वीडियो स्पेशली मेडिकल से रिलेटेड है, जो प्राइवेट पार्ट से संबंधित आपके प्रॉब्लम है जिनके बारे में आपको जानकारी नहीं है, बहुत सारे भ्रम भी है कि SSC GD में किस कंडीशन में आपके प्राइवेट पार्ट्स में आपको मेडिकल से डायरेक्ट बाहर कर दिया जाएगा। पहले तो मैं आपको बता दूं, इस बार मेडिकल में आपको री मेडिकल के लिए समय नहीं दिया जाएगा। जिस दिन मेडिकल होगा उसी दिन शाम को री मेडिकल हो जाएगा, तो इस बात का भी आप ध्यान रखें। बहुत सारे बच्चे प्री मेडिकल कराने के लिए एकेडमी आ रहे हैं, आप भी प्री मेडिकल करा सकते हैं अगर आपको किसी भी प्रकार का कोई भी संदेह है अपने ऊपर, और अगर आपके नंबर बहुत अच्छे हैं तो आपको प्री मेडिकल करा लेना चाहिए। इसकी जानकारी के लिए नीचे दिए गए नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि जो प्राइवेट पार्ट्स है उसमें कौन-कौन सी बीमारी के कारण आपको आउट कर सकते हैं या किस बीमारी के कारण आउट नहीं करते। देखिए Army मेडिकल और SSC GD के मेडिकल में रात और दिन का फर्क होता है, मैं आपको बता दूं। Army का जो मेडिकल होता है और SSC GD का मेडिकल होता है उसमें रात और दिन का, मैं आपको तो Army मेडिकल में किसी भी प्रकार की जांच नहीं होती, जबकि SSC GD के मेडिकल में आपको बता दूं आपकी सीबीसी यानी ब्लड टेस्ट आपका होता ही होता है। दूसरा यूरिन, यूरिन टेस्ट भी आपका होगा, अक्सरा और ईसीजी, ये जांचें होती है, ठीक है, अक्सर आगे और पीछे का दोनों का, जबकि Army में इस प्रकार की कोई भी चीजें चेक नहीं होती। साथ ही जैसे SSC GD में आईज लेजर के हिसाब से चेक नहीं होती, यानी किसी बच्चे का अगर मान लो लेजर से ऑपरेशन हो रखा है तो उसको SSC GD में ज्यादा प्रॉब्लम नहीं होती, जबकि Army में पूरी प्रॉब्लम है उसकी वजह से। लेकिन अब चलिए हम अपने वीडियो की तरफ जब बढ़ते हैं कि प्राइवेट पार्ट्स में कौन-कौन से प्रॉब्लम होती है। स्पेशली ये वीडियो लड़कों के लिए है, तो अगर कोई लड़की इस वीडियो को देख रही है तो आप इसको स्किप कर दीजिए, ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ लड़कों के लिए है। देखिए अगर हम बैक साइड के देखें तो पीछे के जो पॉइंट है SSC GD में वो दो मुख्य पॉइंट है, एक है piles का और दूसरा है बवासीर का। देखिए जिसके भी piles की प्रॉब्लम है या बवासीर की प्रॉब्लम है, ये दोनों ही बीमारी को आप ठीक करा सकते हैं, ध्यान रखना। और इसमें मेडिकल फेल होने से आप बच सकते हैं अगर आप समय पे ध्यान दे लेते हैं। जैसे piles के लक्षण अगर आपको नहीं पता तो मैं बता देता हूं। जिनके piles होती है उनके बैक साइड जो होल है उसको अगर थोड़ा सा खोला जाए तो उसमें एक लेयर बना रहता है, मतलब एक इस प्रकार से व्हाइट कलर का, ठीक है। दूसरा, अगर वो कुछ भी ठंडा या गर्म खा लेता है या जैसे गर्म मसाले वाली कोई भी चीज खा लेता है तो उसके जलन शुरू हो जाती है piles की वजह से, ठीक है। इसके होने के रीजन तो बहुत सारे हैं, लेकिन आप तो इस बात पे आ जाइए कि ये कैसे आप पहचान सकते हैं आपके piles है कि नहीं। आप जैसे अगर कुछ भी तीखा खाओगे इसमें जलन शुरू हो जाएगी आपके, इसका इलाज करा सकते हो। बवासीर कई प्रकार की होती है, कईयों के क्या होता है होल के अंदर कट लगे हुए रहते हैं जिसकी वजह से ब्लड आता है, कईयों के बाहर आ जाता है जिसको मस्सा भी बोलते हैं, मतलब चमड़ी अंदर से बाहर की तरफ आती है, इस कंडीशन में आपको फेल कर देंगे। तो इसके लिए क्या कर सकते हैं सर, इसके लिए आप ऑपरेशन करा सकते हैं, इसका जो एक्स्ट्रा चमड़ी है उसको हटा सकते हैं। और अगर आपके अंदर के इस प्रकार से कट लग रखे हैं मस्से के कारण, तो उसके लिए भी आप ट्रीटमेंट करा सकते हैं और ये ठीक हो सकता है और आप मेडिकल फेल होने से बच सकते हैं। ये दो मुख्य है, समझ गए, और दोनों ही ठीक करा सकते हो। पीछे के एक piles और एक बवासीर, जो मस्सा भी बोलते हैं, ध्यान रखना। मस्से की भी अगर आपको प्रॉब्लम हो तो आप ऑपरेशन करा सकते हैं इसका, या कोई देसी डॉक्टर से इलाज कराते हो तो करा सकते हो। लेकिन अगर आपके होल के बाहर चमड़ी दिख गई तो इसका मतलब है कि आप डायरेक्ट अनफिट हो जाओगे। अब बात करते हैं आगे वर्षण की। देखो वर्षण में एक होता है vericocele, एक hydrocele होता है। hydrocele यानी जिनके वर्षण में पानी भर जाता है या वर्षण बड़े बड़े हो जाते हैं, कई बार सुई से भी पानी निकालते हैं, कुछ इसके इलाज भी है, तो इसका भी आप इलाज करा लेना जिसको hydrocele की प्रॉब्लम है। अगर आपके वो प्रॉब्लम दिखी तो आपको डायरेक्ट आउट कर देंगे, बाहर निकाल देंगे। vericocele में क्या होता है, जैसे वेरिकोज वेन होती है उसी प्रकार वर्षण का क्या होता है, जैसे एक वर्षण इतना और एक छोटा सा हो जाता है, बिल्कुल छोटा। जो hydrocele होता है उसमें क्या बड़े बड़े हो जाता है वर्षण, और उसमें क्या होता है कि एक वर्षण काफी छोटा हो जाता है या दोनों ही वर्षण मान के चलिए बिल्कुल छोटे हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ की जो नसें हैं वो vericocele की तरह से गुच्छा बन जाती है, सिकुड़ जाती है पूरी तरह से, और उस बंदे को दैनिक जीवन में भी प्रॉब्लम होना शुरू हो जाती है। उसमें जो वीर्य बनाने की क्षमता है वो भी कमजोर होती जाती है। इसका इलाज ऑपरेशन ही है, लेकिन हाँ इसका ऑपरेशन कोई भी रिकमेंड नहीं करता जल्दी से। क्यों? क्योंकि शादीशुदा अगर है, उसके बच्चे हैं तो फिर प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन इसके ऑपरेशन की वजह से ऐसी प्रॉब्लम भी आ सकती है। अगर आपके है तो आप अच्छे अनुभवी डॉक्टर के पास में इसका निदान कराएं, जल्दी ही ऑपरेशन ना कराएं। लेकिन हाँ इस कंडीशन में आप फेल हो सकते हैं अगर आपका वर्षण इस प्रकार से। तो किस कंडीशन में देखिए, एक तो वर्षण की साइज दोनों की बराबर हो तो आपको मेडिकली फेल नहीं होंगे। एक 19-20 का फर्क होता है, जो बाईं तरफ का जो आपका वर्षण होता है वो हल्का बड़ा हमेशा आपको दिखता है, या हल्का बड़ा आपको प्रतीत होता है बाईं तरफ का, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। 19-20 तक वर्षण हो सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इतने होने में आपकी गोलियां स्पष्ट होनी चाहिए, दोनों को हाथ में पकड़े स्पष्ट से पकड़ी जानी चाहिए, तो फिर कोई प्रॉब्लम नहीं है और आपके किसी प्रकार का कोई दर्द नहीं होना चाहिए। पेनिस की अगर हम बात करें तो आपके एक ही होल होना चाहिए। अब आप बोलोगे सर होल तो एक ही है, नहीं जी, हमने मेडिकल किया भी लगभग दो सौ ढाई सौ बच्चों को कर दिया, उनमें से 4 से 5 बच्चे ऐसे मिले हैं जिनके 2 होल है पेनिस में आगे, तो वो मेडिकल पॉइंट है, परमानेंट पॉइंट है, उसका कोई इलाज भी नहीं है। तो अगर आपकी भी ऐसी स्थिति है तो फिर आपको फोर्स की तैयारी नहीं करनी चाहिए, एक ही होना चाहिए। एक होता है hole is not proper, hole is not proper, ये नहीं कईयों का क्या होता है, जैसे होल सामने होता है तो कईयों के नीचे की तरफ हो जाता है या काफी ऊपर हो जाता है, तो उसका भी पॉइंट मिलता है। ये Army में मिलता है, SSC GD में भी मिलता है। होल की जो सिचुएशन, जो पोजीशन है वो बिल्कुल सही होनी चाहिए। एक होती है फिमोसिस, कईयों की वर्ष जो आपकी पेनिस की जो चमड़ी है वो पीछे नहीं जाती, इसको बोलते हैं फिमोसिस। इसका एक छोटा सा ऑपरेशन होता है, आपके दो तीन हजार रुपए में ये ऑपरेशन होता है, इसको करा लेना। फिमोसिस की वजह से अगर आपको मेडिकल में बाहर कर सकते हैं, यानी लिंग की जो चमड़ी है वो पीछे की तरफ आपकी जानी चाहिए, ठीक है। और फिर आगे का जो छेद है वो पूरा का पूरा स्पष्ट रूप से खुला होना चाहिए। अगर आपकी नहीं जाती तो आप ये ऑपरेशन करा सकते हैं। ऑपरेशन क्या मतलब, इसमें एक हल्का सा कट लगता है और लगभग सात से आठ हजार रुपये का खर्च आपके आ सकता है, लेकिन आप ये ऑपरेशन आपको करा लेना है समय रहते, क्योंकि इसमें दो से तीन दिन का समय भी लगेगा आपको, फिर कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, दैनिक जीवन में भी इससे आपको कोई परेशानी नहीं होगी, ठीक है। पेनिस के एक तो होल इज नॉट प्रॉपरली वाला हो गया, एक आपके एक ही होल होना चाहिए, और एक फिमोसिस, ये तीन पॉइंट पेनिस के हैं। जो फिमोसिस का मैंने बता दिया, स्पेशली इस पे ध्यान रखना, जिन बच्चों के फिमोसिस की प्रॉब्लम है वो स्पेशली इन चीज पे ध्यान रखना। वर्सन के एक hydrocele, एक vericocele, ठीक है, इनका भी आप विशेष करके ध्यान रखना। बाकी तीनों पॉइंट पीछे के वो भी मैंने आपको बता दिए। इसके अलावा भी आपके PRIVATE PARTS से संबंधित कोई भी शक या सवाल है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए और मैं कोशिश करूंगा कि आपको आंसर कर सकूं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।